तो हम स्टार्ट कर रहे हैं ExpressJS framework से। ये एक framework है जो आपको एक web server बनाने के लिए हेल्पफुल है Node.js के ऊपर। Node.js में ऑलरेडी ऐसी चीजें हैं जिससे आप web server बना सकते हो, लेकिन उनको यूज करना काफी कॉम्प्लिकेटेड है, या फिर यूं कहें कि आपको काफी सारे कमांड्स पुट करने पड़ेंगे। ExpressJS इस चीज को काफी ईजी बना देता है। ये काफी सिंपल framework है, इसमें बहुत सारे इनबिल्ट फंक्शंस नहीं है, मिनिमम फंक्शंस है जो आपको एक सर्वर रन करने के लिए चाहिए। लेकिन बहुत सारे फेमस फ्रेमवर्क्स भी ExpressJS के ऊपर बने हुए हैं, तो इसको सीखना काफी इंपॉर्टेंट है as a backend developer of Node.js। तो हम स्टार्ट करते हैं कि कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट जो हम देखेंगे आने वाले कुछ इस सीरीज वीडियोस में। तो express इसमें मेन सर्वर ऑब्जेक्ट है जो आप बार-बार लाइब्रेरी को रिक्वायर भी करोगे और बाद में इसको यूज करोगे। फिर हम देखेंगे मिडलवेयर्स, ये कुछ ऐसे पार्ट होते हैं जिसमें आपकी रिक्वेस्ट प्रोसेस होती है। तो कुछ मिडलवेयर्स बने बनाए भी आते हैं, कुछ हम खुद भी बना सकते हैं। ऐसे ही रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट, रिक्वेस्ट ऑब्जेक्ट आपका रिक्वेस्ट का इन्फो ले लेगा, मतलब जो आप फ्रंट एंड से रिक्वेस्ट लेके आ रहे हो उसको एक ऑब्जेक्ट फॉर्मेट में सर्वर को देगा। तो इससे आप फ्रंट एंड से भेजा हुआ डेटा एक्सट्रैक्ट कर सकते हो, बहुत सारी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। ऐसे ही रिस्पॉन्स, रिस्पॉन्स ऑब्जेक्ट जो क्रिएट होता है वो आप भेज सकते हो वापस फ्रंट एंड पे, तो इसमें आप अपना डेटा भेज सकते हो या सर्वर की कुछ इंफॉर्मेशन अपेंड होके जाती है। और फाइनली राउटर, तो राउटर एक ऑप्शनल चीज है, बट राउटर से आप अपने पाथ को ऑर्गेनाइज कर सकते हो, अपने एंड पॉइंट्स को अलग-अलग मॉड्यूल्स में ऑर्गेनाइज कर सकते हो। तो फर्स्ट express server हम क्रिएट करेंगे, ये किसी भी नोड प्रोजेक्ट को क्रिएट करने जैसा है। तो इसमें हम npm init minus y put करेंगे, जिससे एक डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन का पैकेज जेसन बन जाएगा। अब इस फोल्डर में आप कोई भी npm module जैसे कि npm install express कर सकते हो, इससे express का मॉड्यूल आपके पास आ जाएगा। अब हम फर्स्ट सर्वर अपना बनाना जा रहे हैं जिसमें हम index.js में कुछ कोड लिखेंगे। तो आप देखेंगे सबसे पहले मैं एक रिक्वायर स्टेटमेंट लिखता हूं। तो रिक्वायर स्टेटमेंट काफी कुछ वैसा है जैसा आप इंपोर्ट लिखते हो JavaScript में, या फिर आप फ्रंट एंड में आप हेड में लाइब्रेरीज को अटैच करते हो, तो आप एक तरह से चीजों को इंपोर्ट कर रहे हो। तो यहाँ पे वो रिक्वायर लिखा जाता है और आपको केवल लाइब्रेरी का पाथ नहीं देना, क्योंकि उसको बाय डिफॉल्ट पता है वो नोड मॉड्यूल्स में है। तो आप express रिक्वायर कर रहे हो, उसको एक वेरिएबल express में ही पुट कर रहे हो। express वेरिएबल में इसलिए पुट कर रहे हो क्योंकि ताकि आपको याद रहे कि सेम ही मॉड्यूल है। तो आगे मैं express वेरिएबल ही यूज करूंगा। इस express वेरिएबल का सबसे पहला यूज है कि इसको इनिशियलाइज करेंगे with like a constructor call, तो उससे हम एक सर्वर ऑब्जेक्ट बनाएंगे। ये सर्वर ऑब्जेक्ट ही हमारा मेन ऑब्जेक्ट है जिससे हम सारी एपीआई भी अटैच करेंगे, एंड पॉइंट्स भी अटैच करेंगे और भी सर्वर कॉन्फ़िगरेशन इससे अटैच करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट कमांड जो सर्वर को रन करने के लिए है, एट द एंड हम लिखेंगे, वो है डॉट लिसन मेथड। तो डॉट लिसन मेथड क्या करता है, ये बाइंड कर देता है आपके सर्वर को किसी पर्टिकुलर पोर्ट नंबर से। आप यहाँ आर्ग्यूमेंट में देखेंगे कि एक पोर्ट नंबर है जैसे 8080, और जब ये सर्वर इस पोर्ट पे चल रहा है तो इस पोर्ट पे जो भी रिक्वेस्ट आएगी वो एक्चुअली सर्वर उसको लिसन कर सकता है। नाउ यहाँ एक कॉल बैक फंक्शन है, ये जब आप पहली बार सर्वर स्टार्ट करते हो तो उसके बाद में जैसे ही सर्वर स्टार्ट होता है उसके बाद में कॉल बैक चलता है। तो जनरली यहाँ पे सर्वर रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हम डिस्प्ले करवाते हैं कि सर्वर किस पोर्ट पे है या किस कॉन्फ़िगरेशन में चल रहा है। यहाँ पे मैंने सिंपल एक लाइन प्रिंट करवाई है, बट बहुत डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन भी पुट की जा सकती है।
तो अब इस सर्वर को रन करने के लिए आप नोड इंडेक्स जेएस ये कमांड भी रन कर सकते हो, या आप पहले जानते हो तो npm start से भी आप इसको स्टार्ट कर सकते हो, जो हमने प्रीवियस वीडियोस में देखा है। तो एक बार आपका सर्वर स्टार्ट हो जाता है तो आप देखोगे कि फ्रंट एंड ब्राउजर पे जाके आप लोकल होस्ट 8080 जो कि पोर्ट नंबर था वो पुट करते हो तो कुछ ऐसा आपको दिखाई देगा। तो इवन दो आपको यहाँ एरर दिखाई दे रहा है, बट ये एरर शो करता है कि आपका सर्वर ऑन है, अदरवाइज वो कुछ लोड ही नहीं करता। तो यहाँ ये एरर बता रहा है कि आपके पास कोई भी एंड पॉइंट है नहीं, जैसे कि ये गेट स्लैश कर रहा था, यानी ये गेट एंड पॉइंट को ढूंढ रहा था जो इसे मिला नहीं, इस वजह से कह रहा है कि कोई भी एंड पॉइंट है नहीं, लेकिन एक्चुअली में सर्वर है। तो अब तक आप नोड का एनवायरनमेंट सेटअप करना जान चुके हो। तो इस एग्जाम्पल में हम अपना फर्स्ट सर्वर सेटअप करेंगे। तो मैं इंडेक्स जेएस फाइल में, अभी तक हम इसको रन करके देख चुके हैं प्रॉपरली, हेलो चल रहा है। तो इंडेक्स जेएस में मैं express को यूज करते हुए अपना फर्स्ट सर्वर बनाऊंगा। तो आपको लिखना है constant express equal to require express. तो रिक्वायर एक इंपोर्ट करने का स्टेटमेंट है, तो आप रिक्वायर करते हो वो लाइब्रेरीज जो आप ऑलरेडी इंस्टॉल कर चुके हो। तो जैसे रिक्वायर express से वो आ जाएगा और कांस्टेंट express में आप उसको स्टोर कर रहे हो ताकि आप कभी भी प्रोग्राम में नीचे उसको कॉल करो तो आपको केवल express लिखना पड़े। तो सेम नाम देते हैं हम कांस्टेंट का और लाइब्रेरी का। अब मैं इसमें एक सर्वर वेरिएबल डिक्लेयर कर रहा हूँ जो हम express से इनिशियलाइज करेंगे। तो express पे पैरेंथेसिस लगा के आप मेन सर्वर ऑब्जेक्ट बना सकते हो। इसी ऑब्जेक्ट को यूज लेके हम अपना सर्वर चलाएंगे। लास्ट स्टेटमेंट हम जो लिख रहे हैं वो है सर्वर डॉट लिसन, एक फंक्शन जिसमें आप पहले पोर्ट नंबर देते हो जिससे आपको बाइंड करना है, और दूसरा एक कॉल बैक फंक्शन देते हो। तो ये कॉल बैक फंक्शन तब चलता है जब पहली बार आपका सर्वर प्रॉपरली स्टार्ट हो जाता है और पोर्ट से बाइंड हो जाता है। तो अभी मैं इसमें सर्वर स्टार्टेड कुछ ऐसा स्टेटमेंट लिख रहा हूँ। तो जैसे ही इस प्रोग्राम को रन करेंगे तो सर्वर स्टार्ट हो जाएगा और सर्वर लिसन से वो पोर्ट पे बाइंड हो जाएगा। तो रन करके देखते हैं इस प्रोग्राम को। आप डायरेक्टली नोड इंडेक्स जेएस लिख सकते हैं या npm start जैसे आपने पहले दिखा था। अब सर्वर स्टार्टेड आ गया, लेकिन वो अब प्रोग्राम एंड नहीं हुआ, वो वहीं अटक जाएगा। तो सर्वर एक एंडलेस प्रोग्राम होता है। तो अब हम लोकल होस्ट 8080 जो भी आपने पोर्ट दिया था वहां चेक कर सकते हैं कि सर्वर ऑन है या नहीं। तो यहाँ पे आप देखोगे कुछ एरर आ रहा है, कैनॉट गेट स्लैश। इसको अभी जूम करके देखते हैं तो कैनॉट गेट स्लैश, तो इसका मतलब यहाँ कोई एंड पॉइंट नहीं है। तो एंड पॉइंट अभी हमने कुछ नहीं बनाया, सर्वर कुछ कर नहीं पा रहा है रिस्पॉन्ड, लेकिन एक्चुअली सर्वर है, तभी आपको ये एरर दिखाई दे रहा है। तो एटलीस्ट आप श्योर हो सकते हो कि आपका सर्वर प्रॉपरली बाइंड हो गया है, चल रहा है। अगर ये सर्वर नहीं चल रहा होता तो कुछ एरर शो करता क्रोम पेज की वो साइट को लोड ही नहीं कर पा रहा है। तो जैसे आप यहाँ देख रहे हो ये एंडलेस सर्वर चल रहा है, कंट्रोल सी से मैं इसको एंड कर देता हूँ। अब आप वापस से कुछ चेंज करते हैं तो आपको सर्वर वापस स्टार्ट करना पड़ेगा। तो हमेशा नोड में कुछ चेंज कर रहे हैं। अभी मैं जैसे सर्वर बंद कर देता हूं, अब इसको रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे साइट कैन not be reach. तो मतलब आपके सर्वर चल रहा था तभी वो रिस्पॉन्स आ रहा था can not get slash, otherwise वो एरर भी नहीं आता। तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।